Welcome back to Soft Study YouTube channel. मैं हूं सौरभ और एक बार फिर से आपके साथ हूं एक और नई वीडियो को लेकर। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, group two sub group two के अंतर्गत जो assistant auditor, assistant accountant, accountant आदि के पदों पर वैकेंसी निकाली गई हैं, इसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इसके जो आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं 8 अक्टूबर से आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं। आप सभी लोगों ने नोटिफिकेशन वाली वीडियो देख ही ली होगी, यदि नहीं देखी है तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में है, जहां से आप देख सकते हैं। ये जो वैकेंसी है ये सिर्फ कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए, जिन्होंने बीकॉम किया हुआ है, ठीक है, या कॉमर्स से ग्रेजुएट है, वो क्या कर सकते हैं, इसमें आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, इस वीडियो में हम क्या करेंगे, इसका जो old question paper है, old question paper जो 2018 में ये हुआ था, देख सकते हैं डेट 2018 का फर्स्ट शिफ्ट का ये क्वेश्चन पेपर है। तो old question paper को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं। कुछ लोगों को सिलेबस में भी डाउट था, सिलेबस समझ में नहीं आ रहा था, तो इस क्वेश्चन पेपर से आपको सिलेबस भी बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि ये old question paper आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कहाँ से आपको डाउनलोड करना है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें, ताकि यहाँ पर अपलोड की गई नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। देखिए दोस्तों, जो group two sub group two का क्वेश्चन पेपर होता है, ये यदि हम सिलेबस की बात करते हैं तो ये दो पार्ट में डिवाइड रहता है, पार्ट वन और पार्ट बी, ठीक है। यहाँ पर पार्ट वन को डिस्कस करेंगे पहले, फिर पार्ट बी की तरफ में चलेंगे। तो देखिए, जो पार्ट वन है यहाँ पर सबसे पहले एम पी जी के के क्वेश्चन आप देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, अधरकांच गांव जो कि मोतियों की पारंपरिक गलसन माला के लिए जाना जाता है, मोतियों की पारंपरिक गलसन माला के लिए जाना जाता है, मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है अधरकांच गांव? तो जो अधरकांच गांव है ये मध्य प्रदेश के अलीराजपुर जिले में स्थित है। कहाँ पर? अलीराजपुर जिले में स्थित है। यदि अलीराजपुर की हम बात करते हैं तो अलीराजपुर का 2008 में यहाँ पर क्या हुआ था, ये नया जिला बना था, ठीक है। इसके अलावा देखिए, अलीराजपुर सबसे कम साक्षरता वाला जिला है मध्य प्रदेश में, और यहाँ पर आम की एक प्रजाति, जैसे हम नूरजहाँ कहते हैं, क्या नूर जहाँ कहते हैं, ये नूरजहाँ प्रजाति का सबसे बड़ा आम होता है जो कि मध्य प्रदेश के अलीराजपुर में उगाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मी नारायण मंदिर वास्तुकला की एक अनूठी शैली है। लक्ष्मी नारायण मंदिर वास्तुकला की एक अनूठी शैली है जो किले और मंदिर का मिश्रण है। ये मंदिर कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। लक्ष्मी नारायण मंदिर जो वास्तुकला की अनूठी शैली है, यह एक किले और मंदिर का मिश्रण है। ये कहाँ पर स्थित है? ये उज्जैन में स्थित है। कहाँ पर उज्जैन स्थित है दोस्तों?
सॉरी ओरछा में स्थित है, ठीक है, ओरछा में स्थित है। ओरछा किस नदी के तट पर स्थित है? तो ओरछा दोस्तों बेतवा नदी के तट पर स्थित है। किसके? बेतवा नदी के तट पर स्थित है ओरछा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश शासन के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय खालिस्तान में बसे हैं। तो मध्य प्रदेश में जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों का निर्माण किया गया, ये छोटे और बिखरे हुए जो आवास हैं, छोटे बिखरे हुए कस्बे हैं, वहाँ पर कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय आप देख पाएंगे। अगला है, खनिज संसाधनों की उपलब्धता के अनुसार भारत में मध्य प्रदेश का खालिस्तान स्थान है। तो खनिज संसाधनों की उपलब्धता के अनुसार भारत में जो मध्य प्रदेश का है ये चौथा स्थान है। कौन सा दोस्तों? चौथा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधई जंगल मध्य प्रदेश के निम्नलिखित वायु जीव मंडलों में से किसका एक हिस्सा है? तो मधई जंगल जो है ये सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान का हिस्सा है, ठीक है। मधई जंगल सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में क्या है, पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश शासन के द्वारा इकबाल पुरस्कार इस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है। तो इकबाल पुरस्कार जो दिया जाता है ये उर्दू साहित्य में उत्कृष्टता के लिए प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पोर्ट्स इलस्ट्रेटेड इंडिया मैगजीन द्वारा इन्हें सन 2017 की सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के खिलाड़ी से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये किया गया था दोस्तों किदाम्बी श्रीकांत को। तो ये एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बन जाता है। 2018 में एग्जाम हुआ था तो वहाँ पर ये एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बन जाता है दो हज़ार सत्रह का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में मध्य प्रदेश में निर्मित सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? तो वर्तमान में मतलब 2018 की यहाँ पर बात हो रही है, तो 2018 में ये थी दोस्तों अस्सी हज़ार किलोमीटर से अधिक। यदि ये क्वेश्चन 2022 में आता है, ठीक है, 2022 में ये क्वेश्चन आता है तो यहाँ पर सड़कों की लंबाई बढ़ चुकी होगी और अस्सी हज़ार से जो ऊपर वाला ऑप्शन रहेगा अस्सी हज़ार से नब्बे हज़ार या एक लाख के बीच में इतनी मध्य प्रदेश में सड़क की लंबाई अब हो चुकी होगी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में स्थित नेपा नगर, ठीक है, नेपा नगर लिमिटेड क्या उत्पादन करता है? तो नेपा नगर जो नेपा या फिर नेपा नगर के नाम से हम जानते हैं, ये एक न्यूज प्रिंट के लिए क्या न्यूज प्रिंट पेपर यहाँ पर क्या होते हैं, उत्पादित किए जाते हैं, ठीक है, न्यूज प्रिंट पेपर मिल है। अगला है, ऑस्कर जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन थे? तो ऑस्कर जीतने वाले जो पहले भारतीय थे ये कौन थे? ये थे दोस्तों भानु अथैया, ठीक है, ऑस्कर जीतने वाले पहले भारतीय भानु अथैया थे। मूल पंचतंत्र इनके द्वारा लिखी गई है। तो मूल पंचतंत्र दोस्तों विष्णु शर्मा, ठीक है, पंडित विष्णु शर्मा जी के द्वारा लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड निम्नलिखित में से किस फिल्म समारोह में दिया जाता है? तो यह दिया जाता है दोस्तों भारत का अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह, ठीक है, भारत का अंतर्राष्ट्रीय जो फिल्म समारोह होता है, जैसे आपने फीफा देखा होगा, ठीक है, फीफा नहीं सॉरी ऑस्कर।
ठीक है। ऑस्कर जो अवार्ड है ये एक अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड है, ठीक है। इसके अलावा जो भारत का एक अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड है पीकॉक अवार्ड, ये भारत का अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में इस अवार्ड को दिया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ गन कैरेज फैक्ट्री स्थित है? तो मन मध्य प्रदेश के गन कैरेज जो है फैक्ट्री स्थित है जबलपुर में स्थित है। कहाँ पर दोस्तों? जबलपुर में स्थित है गन कैरेज फैक्ट्री। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के बघेलखंड क्षेत्र में स्थित गायकों का एक पारंपरिक समुदाय क्या है? बसदेव, ठीक है, क्या है? बसदेव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान के द्वारा मध्य प्रदेश में भीमबेटका शैलाश्रय रॉक शेल्टर्स की खोज की गई थी। तो ये जो खोज की गई थी दोस्तों वी एस वाकणकर, ठीक है, वी एस वाकणकर द्वारा भीमबेटका की खोज की गई थी। अब देखिए भीमबेटका है तो जो, तो भीमबेटका को मध्य प्रदेश के तीन स्थान ऐसे हैं जो कि वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किए गए हैं। कौन कौन से? तो पहला खजुराहो है, खजुराहो, ठीक है, खजुराहो, खजुराहो को सन 1986, 1986 में वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया था। दूसरा है दोस्तों सांची, ठीक है, सांची के जो बौद्ध स्तूप हैं, सांचू के, सांची के बौद्ध स्तूप को 1989, ठीक है, उन्नीस सौ नवासी में ऐड किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज में। इसके बाद में भीमबेटका, भीमबेटका, भीमबेटका को कब? इसे 2003 में वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया, ठीक है। तो तीन स्थान हैं जो कि मध्य प्रदेश के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है। भीमबेटका की खोज वी एस वाकणकर द्वारा की गई थी। इसके अलावा दोस्तों ये पंद्रह क्वेश्चन देखिए आपने एम पी जी के के थे। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर रहेंगे आपके पंद्रह क्वेश्चन हिंदी के। ये पंद्रह क्वेश्चन आपके हिंदी के रहेंगे, जिन्हें आप वीडियो को पोस्ट करके एक एक करके पढ़ भी सकते हैं। इसके अलावा इसका PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। फिलहाल हम चलते हैं यहाँ पर पार्ट बी की तरफ। ये इंग्लिश के दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सभी सब्जेक्ट के पंद्रह, इंग्लिश के सिर्फ दस क्वेश्चन यहाँ पर रहेंगे। ये देखिए इंग्लिश के दस क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। इसके बाद में आएगी आपकी मैथ, मैथ के बाद में यहाँ पर आ जाती है आपकी रीजनिंग, ठीक है। रीजनिंग के बाद में यहाँ पर आ जाती है आपकी विज्ञान, साइंस, ठीक है। साइंस के बाद में आ जाता है आपका कंप्यूटर। इस प्रकार से ये आपका सिलेबस रहता है। हम चलते हैं यहाँ पर दोस्तों पार्ट बी कॉमर्स की तरफ। तो यहाँ पर देखिए ये पार्ट बी है, कॉमर्स के हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पर रहेंगे। और मेन यही है, यदि आप सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो इसी सब्जेक्ट पर, मतलब ये जो पार्ट बी है, पार्ट बी पर आपको अपनी पकड़ बनानी होगी, ठीक है, यदि आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं। यहाँ पर देखिए इस प्रकार के कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ठीक है। तो लिंक मैंने इस पूरी PDF का डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी इस पूरी PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पर यदि आप सर्च करेंगे Soft Study, ठीक है, Soft Soft study, तो वहाँ पर आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, जिसे आप सब्सक्राइब करके इस PDF को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वेबसाइट से भी आप बिल्कुल फ्री में ये PDF डाउनलोड कर सकते हैं old question paper की। तो इसके अलावा दोस्तों बहुत जल्दी इसकी क्लासेस भी हमारे चैनल पर आने वाली हैं। आपको सिर्फ इस वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, ठीक है। यदि दोस्तों 100 लाइक इस वीडियो पर आते हैं तो हमारी इसकी क्लासेस आएंगी, ठीक है। तो कम से कम 100 लाइक आपको इस वीडियो पर करना है, तभी हमारी क्लासेस आएंगी, ठीक है। इस पर इससे रिलेटेड जैसे कि जो सिलेबस आपको नहीं मिलता है पार्ट बी से, उस सिलेबस पर क्लासेस आएंगी MCQ टाइप। तो इसे आपको लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। मैं मिलूंगा आपसे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।